हॉजकिन्स लिंफोमा एक प्रकार का कैंसर है जो एक विशेष प्रकार की डब्ल्यूबीसी को प्रभावित करता है, जिसे लिम्फोसाइट्स कहते हैं। ये लिम्फोसाइट्स की अनियंत्रित वृद्धि होती है जो lymph-nodes, लिवर, spleen और बोन मैरो के अंदर आपका इकट्ठा हो जाती हैं। नॉन हॉजकिन्स लिंफोमा जिसमें आपका अन्य लिम्फोसाइट्स जो हैं वो शामिल होती हैं। हॉजकिन्स लिंफोमा में जो lymph-nodes जो है उनसे आपका शुरू होता है और आपका उसमें स्वेलिंग और सूजन का कारण बनता है। हॉजकिन्स लिंफोमा का एग्जैक्ट जो कारण है वो आपका ज्ञात नहीं है, परंतु ये संक्रामक नहीं है, कम्युनिकेबल नहीं है। हॉजकिन्स लिंफोमा के अंदर लक्षण जो हैं उनकी बात करें तो आपका गर्दन, आर्मपिट्स, ग्रोइन इत्यादि के आपका जो lymph-nodes होते हैं उनके अंदर आपका दर्द रहित सूजन आपका शुरू हो जाती है, स्वेलिंग, फीवर है होता है, रात को पसीना आता है, स्वेटिंग होती है, नाइट स्वेटिंग, आपका वेट जो है वो कम हो जाता है, खुजली, कमजोरी और थकान महसूस होना, ये आपका कुछ लक्षण है। कुछ केसेस के अंदर जो आपका lymph-nodes हैं वो आपका चेस्ट के अंदर बढ़ जाते हैं और एयरवे को आपका कंप्रेस करते हैं, उस पर दबाव डालते हैं, जिसकी वजह से कफिंग, खांसी और सांस लेने के अंदर आपका कठिनाई पैदा होती है। हॉजकिन्स लिंफोमा के Diagnosis के लिए डॉक्टर्स आमतौर पर biopsy करते हैं, जहां बढ़े हुए lymph-nodes जो हैं उसका एक छोटा सा टुकड़ा निकाला जाता है और माइक्रोस्कोप के द्वारा जांच की जाती है। इसके अतिरिक्त अन्य आपका टेस्ट जैसे कि आपका blood test, chest x-ray, CT scan, PET scan इत्यादि भी आपका किए जाते हैं। हॉजकिन्स लिंफोमा में आपका treatment के लिए सामान्यतः कीमोथेरेपी और रेडिएशन थेरेपी का आपका उपयोग किया जाता है। यदि आपका treatment के बाद में भी कैंसर वापस से आपका हो जाता है तो हाई डोज कीमोथेरेपी और स्टेम सेल आपका ट्रांसप्लांटेशन है वो रिकमेंड किया जाता है। आपका यानी कि कैंसर के पुनः होने को आपका निगरानी करने के लिए फॉलोअप एग्जाम और जो टेस्ट हैं वो आपका कंडक्ट किए जाते हैं। ओवरऑल हॉजकिन्स लिंफोमा जो कैंसर है वो आपका Curable है, इसलिए इसका आपका अधिकांश लोगों के अंदर सफलतापूर्वक इलाज किया जा सकता है।